राम राम जी सबको आपका दिन मंगल में हो मैं इश्वर से कामना करती हूँ आप हमेशा खुश और स्वस्त रहें आज हम बात करेंगे चिकन पॉक्स के जो निशान रह जाते हैं यानि कि चेचक रोग में जो हमारे श्रीर पर एक तरह का किसी के काला निशान और किसी के उसके साथ गड़े भी बन जाते हैं कुछ एक तो बिल्कुल हलके गड़े होते हैं, कुछ एक बहुत गहरे हो जाते हैं, तो उनका क्या उक्चार कर सकते हैं, तो मैं बताऊँ आपको कि ये जो निशान है, इनका ये आपको उक्चार करना है, तो चार साल से ज़्यादा पुराने निशान ना हो, उन पर आप कोश कोशिश तो कर सकते हैं कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती लेकिन उतना 100% उनकी गैरेंटी नहीं ली जाती कि वो खड़े भरेंगे बाकी जो निशान हैं वो जो मैं आपको घरेलू उपचार बता रही हूं दो बताऊंगे इनसे 100% खतम हो जाते हैं तो कोशिश यही क करूंगे कि जिस किसी का भी हो सबके निशान साफ हो लंबा टाइम ना हुआ हो लेकिन यदि किसी को लंबा टाइम हो गया है तो निराश होके ना बैठें ये लगातार करे रखें तो इसमें सादो साल टाइम दें तो हो सकता है आपको अराम मिले और जादा से जादा लोग कुछ नहीं होता आपका मन साफ होना चाहिए, आपके करम इतने अच्छे होने चाहिए, कि आपकी ईशुर के साथ जो attachment है वो इतनी अच्छी हो कि अंतिम समय में जब हमारे प्राण निकले तो उस समय इश्वर के सामने जब हम नहीं बदल सकते उसको तो जो याद भी करोगे यदि आपके साथ बुरा हुआ है अच्छा हुआ है तो अच्छे को याद करोगे आज बुरा समय है तो उदास हो जाओगे कि पहले का समय अच्छा था आज बुरा है आज अच्छा है पहल कल बुरा था तो फिर आप बुरे मे चले जाओगी कि मेरे साथ कितना बुरा हुआ तो उदास ना हूँ जो निकल गया वो निकल गया लेकिन आगे अपने ऐसे करम रखो कि ईश्वर के सामने हमें नीचा ना देखना पड़े और जब आपके ऐसे करम होंगे और आपकी आत्मा शुद्ध और साफ होगी ना यकीन म मन का भाव हम खुद एक गांठ मांद लेते हैं कि ये हमारा भद्धा लगता होगा बद्धे कभी विचार नहीं लगते जब एक इनसान के अच्छे विचार अच्छी आत्मा अच्छा आच्रन अच्छे करम जब एक अपने चारों और एक सराउंडिंग एक अच्छी पोज जब लिजी आप कोई प्रेक्टिस या कोई घुरर वाला एकजाम दे रहा है और वह एक अच्छा आपसर बन गया तो वह किसी का पती भी बनेगा उसे भी बहुत अच्छे लगेगा और वहकर रहना सहना करंब उसके बहुत अच्छे हैं तो वह पूरी दुनिया को और तो बड़ी हस्तियां कोई बहुत अच्छे करम कर जाए, कोई पुन्या का कार्या करे तो उनका रंग चाहिए सामला हो कैसा भी हो उधारन देने को तो बहुत से लोग है लेकिन उधारन देकर मैं किसी का नाम वीडियो में मेंचन नहीं करना चाहती बाद में बड़े इशु बन जाते हैं इन चीजों पर लेकिन मन को उधास ना करें बाकि निशान मिटाने के घरेल उपचार हैं क्योंकि इन चीजों की वज़े से कई लोग बहुत हताश और निराश हो जाते हैं तो ऐसे ना हो उसके लिए आपको उधारन दिये हैं बकी इसके दो उपचार हैं वो आप देख लेजी आप आजमाना उसका रजल्ट बहुत अच्छा है ताजा निशान है चार साल से पहले के तो आपके निशान बिल्कुल खतम हो जाएंगे पुराने हैं तो उदास ना हो आप लगा के देख लेजी एक साल तक इसमें कोई बड बना के एर टैट कंटेनर में बंद करके रख लें फिर उस चिलके को बढ़िया से पीसे हुए को गुलाब जल के साथ मिला के अच्छे से थोड़ी देर भिगो के रख दें फिर और मसल के मिला लें उसको उस पेस्ट को जहां भी निशान है चेचक के चिकन पोक्स के आप उ लगातार करना है अराम तो देखिए 10-15 दिन में हलका तिखने लगेगा लेकिन समय किसी के 1-5 महिने में ही भर जाते हैं किसी को 6 महिने तक का समय लग जाता है तो टाइम जरूर दे और लगातार लगाएं उसके इलावा एक चीज और इस्तिमाल कर सकते हैं आपको क्या करना है हल्दी लेनी है थोड़ा सा गेहूं का आटा ये कमबिनेशन बहुत अलग हैं अब एक जो ये शंत्रे का चिल का बेशन दही हल्दी मिला के लगाते हैं ये चाईया और चेहरे का धूल मीटी के निशान कालापण निखार के लिए है ये लेकिन संत्रे का अकेला छिलका गुलाब जल के साथ चेचक के लिए ही है ये थोड़ी बहुत चीजों का चेंज हो जाता है लेकिन इनका उपचार अलग अलग है तो जिस रोग में जैसा बताया जाए वैसा ही करें तो चेचक के लिए एक तो संत्रे के छिलके गुलाब ज जल के साथ गुलाब जल अच्छा हो अच्छी ऐरवेदिक कंपनी का आप लें क्योंकि घर में त्यार करना थोड़ा मुश्किल होता है उतना प्योर नहीं हो पाता इसका थोड़ा अर्ख निकाल के डाला जाता है इसके अंदर तो आप अच्छी ऐरवेदिक कंपनी से ले ले और सतंत्रे के चिलके के अंदर मिला के थोड़े दर भीगो के फिर अच्छे से उसका पेस्ट बना के रात को लगा के खड़ों के अंदर पूरा भर के सो जाएं सुबह आप ताजा पाने से चेहरा साफ कर ले अब दिन में एक बार आपको एक पेस्ट और लगाना है क्या ल लब्द करवा लें कैसे भी हो और यदि नहीं है तो नूर्मल गाये का आप इस्तेमाल कर सकते हैं लेकिन 100% रजल्ट आपको उसी से ही मिलेगा फिर आपको लेनी है हल्दी का पाउडर हल्दी का पाउडर अब हल्दी का पाउडर ले रहे हैं या कच्छी हल्दी को घिसके ले रहे हैं, दोनों ही चीज ले सकते हैं, अच्छे लाब हैं दोनों के, बराबर लाब हैं, कोई किसी में नुकसान नहीं है, थोड़ा गेहूं का आटा, और थोड़ी हल्दी आपने ले ली, उसके अंदर गाय के दूद के जाग, दूद तो बिल्कुल थोड़ा आधा एक च जाग करके, अब जैसे यदि आप क्रामियन एरिये से हैं, और आपके पास पशू हैं गाये, आप दूद निकालते हैं, तो ताजा दूद जब निकालेंगे, उसमें खूब सारे जाग होते हैं, तो एक ही बार में आप डाल सकते हैं, उसको मिला ले उन जागों को, हल्दी क गिहू कवाटे को, और इसको उन निशानों पे लगा के एक दो खंटे रखें, यदि सर्दी है तो एक दो खंटे लग जाते हैं, सूखने में गाड़ा खड़ा पेस्ट हो तो, और जैसे ही सूख है, ज्यादा दिर सूखा हुआ आपको लेके ने गूमना, जैसे ही लगी, सूखने वाला है, उसको ताजा पानी से आप धो लें अराम से, तो इससे ये दो उपचार हैं, चेचक के दगों के लिए बहुत ही उपयोगी हैं, आप अपना सकते हैं, और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, ताकि किसी के दग चार साल से पुराने ना हो, यदि किसी को ता चार मिल जाए, तो कुछ एक चीज़ें एरसी होती है, बहुत ज़्यादा समय भी इतने पर उनका उपचार नहीं होता, जैसे टूटी हुई हड़ी किसी की हो, तो उसमें एक्सरसाइज टाइम से जरूरी है, कुछ एक कलस्तर कर देते हैं, या करवा लेते हैं, तो उसके मह स्ट्राइब करना बिलकुल ना भूले,